Hello everyone, myself Aditya Singh, your management faculty from Global Teachers Academy. आज बात करने वाले हैं आपके management पेपर टू कोड सत्रह management पेपर टू की आखिरी unit unit number ten. Unit number ten क्या है? एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट। इस यूनिट से सेवन टू नाइन क्वेश्चंस आने की संभावना रहती है। सात से नौ क्वेश्चन आता है इस यूनिट से, लगभग लगभग फिक्स नहीं है, वेरी करता रहेगा, लेकिन देखा यह गया है कि एवरेजली यही क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। इस यूनिट में एंटरप्रेन्योर्स के ऊपर पूरी बातें की गई है और साथ में बैंक्स के भी कुछ चीजें डाली गई। क्यों? क्योंकि जब एंटरप्रेन्योरशिप आप पढ़ोगे तो इंस्टीट्यूशनल फाइनेंस भी पढ़ोगे आप, कि उनको फाइनेंस कैसे मिलती है। तो इस यूनिट के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप की पूरी डिटेल पढ़ने वाले हैं। क्या क्या मेन हाईलाइट्स है इस यूनिट में? एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट क्या होता है, उसके फीचर क्या है, प्रोसेस क्या है, टाइप ऑफ एंटरप्रेन्योर्स क्या होते हैं, फैबियन एंटरप्रेन्योर, इंट्राप्रेन्योरशिप क्या होता है, एंटरप्रेन्योर और इंट्राप्रेन्योर में फर्क है, और एंटरप्रेन्योर और इनोवेशन से आप क्या समझते हो भाई, इनोवेशन किसे कहते हैं, फिजिबिलिटी एनालिसिस क्या होता है, मार्केटिंग प्लान, बिजनेस प्लान कैसे बाकियों से अलग है, कैसे बनाना है बिजनेस प्लान, कैसे उसको एग्जीक्यूट करना है, सिकनेस, सिक इंडस्ट्रीज, भाई सिक इंडस्ट्रीज क्या, बीमार इंडस्ट्री, बिल्कुल। Small medium enterprises, small enterprises, medium enterprises क्या होती है, गवर्नमेंट उनके लिए क्या चीजें लेके आ रही है, कौन कौन सी यूनिट्स बीमार हो रही हैं, सिक इंडस्ट्रीज कौन सी है, इंडस्ट्री कोई ऐसा इंडस्ट्री भी तो है जैसे मान के चलो डे बाय डे गिरता जा रहा है, वो अपने आप को संभाल नहीं पा रहा है, उसकी चीजें बेहतर नहीं हो रही, उसको सिक इंडस्ट्री के कैटेगरी में डाला गया। सीका एक्ट भी आया था 1985 में। ये चीजें पढ़नी है आपको कि सिक इंडस्ट्री क्या है, उसकी क्या एक्ट आई थी, उसके क्या गवर्नमेंट के सपोर्ट्स क्या है, किस लेवल पे जाने के बाद गवर्नमेंट उनको ख़त्म कर रही है या सपोर्ट कर रही है, कौन कौन से प्लान्स आए हैं उनको सपोर्ट करने के लिए। भाई एमएसएमईज तो सब लोग जानते हैं, medium and small scale industries, MSMEs, MSMEs के लिए लोन्स, एमएसएमईज के सुविधा के लिए हर प्रकार से गवर्नमेंट ने अपने रास्ते ओपन कर दिए। इसी यूनिट में पढ़ना है एमएसएमईज के बारे में। भाई एमएसएमईज कहोगे किसको, मीडियम एंटरप्राइज का डेफिनेशन क्या है, स्मॉल एंटरप्राइजेस होती क्या है, इसकी डेफिनेशन है। और टाइम टू टाइम गवर्नमेंट इस डेफिनेशन को चेंज कर रही है, अभी हाल में ही चेंज हुआ है। कितना टर्नओवर, कितना आपका टर्नओवर जा रहा है, कितना आपने इन्वेस्ट किया, कितना कैपिटल इस आधार पर क्लासीफाई किए जाते हैं। ये सारी बातें आपको इसमें पढ़नी है। इंस्टीट्यूशनल फाइनेंस, भाई क्या इंडस्ट्री ऐसे ही सह जाएगी? फाइनेंस का जुगाड़ तो करना पड़ेगा। तो इंस्टीट्यूशनल फाइनेंस कैसे उनको फाइनेंस कर रही है, मतलब कॉर्पोरेटिव बैंक्स, रूरल बैंक्स, ये लोग कैसे उस चीज को हेल्प कर रहे हैं, उन इंडस्ट्रीज को हेल्प कर रहे हैं, ये पूरी की पूरी बातें इस यूनिट में हम लोग पढ़ने। इस यूनिट को अगर आप सेल्फ प्रिपेयर कर रहे हो तो एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट के लिए आपको टू टू थ्री बुक्स खरीदनी पड़ेगी। कारण, कारण ये कि किसी एक ही किताब में बैंक्स की डिटेल आपको नहीं मिलेगी, वो शॉर्ट मिलेगा, और बैंक्स की डिटेल भी करनी है आप। साथ में एमएसएमईज बहुत बड़ा टॉपिक है, एमएसएमईज की स्कीम बहुत बड़ा, बहुत डिटेल्ड है। इसके बाद एंटरप्रेन्योरशिप का मेजर टॉपिक तीन भाग में इस यूनिट को डिवाइड किया गया है, थ्री पार्ट्स। तो मिनिमम थ्री टू फोर बुक्स आपको चाहिए इस यूनिट को प्रिपेयर करने के लिए, जो होलिस्टिक तरीके से इस यूनिट के टॉपिक्स को कवर करते हैं। इसके बाद क्या करोगे आप, आप इसके कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स को तैयार करोगे। अगर बनाना चाहते हो तो उस कॉम्प्रिहेंसिव के क्रक्स तैयार कर सकते हो रिवीजन के लिए। आपको एक नहीं मल्टीपल टाइम्स उसको रिवाइज करना पड़ेगा। देन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आपको देखने पड़ेंगे कि इन चीजों पे कैसे क्वेश्चंस पूछे गए। ध्यान रहे कि इसमें अपडेशन पॉसिबल है, क्योंकि एमएसएमईज और बैंक्स की बात आई है, सिख इंडस्ट्रीज की बात आई है, इसमें अपडेट्स होते रहते। इन अपडेट्स को आपको फॉलो करना पड़ेगा, कंसीडर करना पड़ेगा। मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करने के बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे, वो आपको रास्ता दिखाएंगे कि किस यूनिट से कितना आपको तैयार करना, किस लेवल तक तैयार करना है, कितनी डिटेल में जाकर तैयारी करना है। एंड देन आप आपके एग्जाम के लिए तैयार रहो। ये तो बात हुई आप सेल्फ प्रिपरेशन कर रहे हो, तो क्या आपके पास इतना समय है, इतना टाइम है, इतनी चीजें आप कर पा रहे हो? अगर नहीं तो बिल्कुल आप इंस्टीट्यूट का सहारा ले सकते हो। भाई Global Teachers Academy इसके लिए बेस्ट, क्यों बेस्ट है आप समझ लो। अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हो, management से नेट निकालने की आप सोच रहे हो, तो अगर एक बार में आप निकालना चाहते हो तो बिल्कुल Global Teachers Academy आपके लिए बेस्ट है। कारण क्योंकि सबसे पहली बात कि Global Teachers Academy management जैसे सब्जेक्ट के लिए स्पेशलाइज्ड है। ये आज से नहीं, कई सालों से इसमें स्टडी करवा रहा है, तैयारी करवा रहा है। इसमें कोई एक फैकल्टी नहीं, मल्टीपल फैकल्टीज आपको पढ़ा रहे हैं, और जो फैकल्टी आपको पढ़ा रहे हैं वो वास्ट नॉलेज को होल्ड कर रहे हैं। वो एक नहीं, मल्टीपल टाइम्स नेट क्वालिफाइड है, और साथ ही में कई सालों का एक्सपीरियंस। मैं खुद कॉमर्स और management में five to six time NET qualified, seven to eight years हो गया मुझे पढ़ाते हो। तो जो फैकल्टी आपको दिए जाएंगे उसका एक्सपीरियंस आपके लिए बड़ा लाभकारी सिद्ध।
अगर आप यहाँ पे आते हो तो जो ये नोट्स बनाने और बुक्स की रिसर्च में आप टाइम खर्च कर रहे हो वो आपको नहीं करना है। वो इंस्टीट्यूट और फैकल्टी की जिम्मेदारी है कि वो आपको नोट्स, कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स प्रोवाइड करे, आपको बताएगा कि नोट्स को पढ़ना कैसे है, क्या पढ़ना है, फोकस कहाँ करना है, एक चीज को दूसरे चीज से जोड़ के कैसे पढ़ना है, ये जरूरी है जानना। टाइम टू टाइम लेक्चर के साथ आपको टेस्ट दिया जाएगा। टेस्ट करंट पैटर्न और भावी एग्जाम या भावी क्वेश्चन से संबंधित भी होंगे। भावी मतलब जो प्रोबेबिलिटी है अगले एग्जाम में पूछे जाए, संभावना के ऊपर बेस्ड, वो भी तैयारी करवाई जाएगी कि भाई अभी ये इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया है तो नेक्स्ट बार शायद ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये एक्सपीरियंस के आधार पे हो। इतनी होलिस्टिक तैयारी होगी कि जब आप एग्जाम में बैठोगे तो आपको मजाक लगेगा एग्जाम कर, जबकि इंडिया का one of the toughest exam हो चुका है ugc. उस लेवल पे आपकी और आपकी तैयारी रहेगी तो डेफिनेटली आपको आसान लगेगा। तो बिल्कुल अगर आप सेल्फ तैयारी कर रहे हो तो, या फिर आप इंस्टीट्यूट के साथ तैयारी कर रहे हो तो, दोनों के लिए फायदे और नुकसान आपके सामने हैं। अगर टाइम बचाना चाहते हो और सटीकता से तैयारी करना चाहते हो तो बिल्कुल आप इंस्टीट्यूट आ सकते हो। Global Teachers Academy इसके लिए आपकी हेल्प करेगी। इस यूनिट की इतनी ही बातें, अगली बातें अगली बार की जाएगी। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.